से क्या फैसले लिए जाते हैं और पिछले समय से हम देख रहे हैं, इससे पहले चार ऐसी बैठकें हो सक, हो चुकी हैं प्रधानमंत्री की राज्य के मुख्यमंत्रियों के साथ, ये पांचवीं बैठक होगी। खबरों में आगे बढ़ते हैं। भारतीय रेल कोरोना वायरस लॉकडाउन के दौर में कुछ राहत देने की बात कर रही है और इस दौरान बंद पड़ी यात्री ट्रेनों के संचालन को 12 मई से शुरू किया जा रहा है। रेल मंत्रालय ने इसे लेकर एक विस्तृत योजना बनाई है। शुरुआत में कम संख्या में ही ट्रेनों का संचालन किया जाएगा। इस दौरान लोगों के स्वास्थ्य और कोरोना संक्रमण की जाँच भी की जाएगी। रेलवे ने 12 मई से कुछ passenger ट्रेनों को चलाने का फैसला किया है। भारतीय रेलवे की योजना है कि 12 मई से धीरे धीरे ट्रेनों का संचालन शुरू किया जाएगा। शुरुआत में 15 जोड़ी चुनिंदा ट्रेनें चलाई जाएँगी। ये ट्रेनें नई दिल्ली से खुलकर डिब्रूगढ़, अगरतला, हावड़ा, पटना, बिलासपुर, रांची, भुवनेश्वर, सिकंदराबाद, बेंगलुरु, चेन्नई, तिरुवनंतपुरम, मडगांव, मुंबई सेंट्रल, अहमदाबाद और जम्मू तवी जाएँगी। और इन ट्रेनों में आरक्षण के लिए बुकिंग आज शाम चार बजे से शुरू होगी और केवल आईआरसीटीसी की वेबसाइट पर उपलब्ध होगी। रेलवे स्टेशनों पर स्थित टिकट बुकिंग काउंटर बंद रहेंगे और बुकिंग काउंटर पर कोई भी टिकट प्लेटफॉर्म टिकट सहित जारी नहीं किया जाएगा। केवल वैध कंफर्म टिकट वाले यात्रियों को ही रेलवे स्टेशन में प्रवेश करने की अनुमति होगी। यात्रियों के लिए फेस कवर या मास्क लगाना अनिवार्य होगा और ट्रेन के प्रस्थान करने के समय उन्हें अपनी स्क्रीनिंग करानी होगी तथा केवल उन्हीं यात्रियों को ट्रेन में चढ़ने की अनुमति होगी जिनमें इस रोग का कोई भी लक्षण नहीं होगा। ट्रेन के परिचालन कार्यक्रम सहित विस्तृत विवरण उचित समय पर अलग-अलग जारी किए जाएँगे। प्रवासी मजदूरों को उनके गृह राज्य पहुँचाने में जुटी भारतीय रेल।